आपकी स्क्रीन के सामने आप लोग कुछ पिक्चर्स देख रहे होंगे और मुझे लगता है कि आप सभी लोगों ने इसका नाम सुना भी होगा और आप लोग इसके बारे में जानते भी होंगे। इसका नाम है अबु सालेम। और जो उन्नीस सौ तिरानवे में मुंबई में आतंकी हमले हुए थे ना, जो बॉम्बे में आप देखते हैं कि आपके बम धमाके हुए थे ना, उसमें इसका नाम था और उसमें ये शामिल था। और आप देखिए कि इसी कारण ये आजीवन कारावास, उम्र कैद की सजा काट रहा है। एक बिल्डर की हत्या में भी इसका नाम काफी चर्चा में रहा था। बिल्डर का नाम था प्रदीप जैन। इस हत्या के मामले में भी इसे उम्र कैद की सजा सुनाई गई थी। आज हम लोग इसके बारे में एक सामान्य जानकारी देख लेंगे, आखिर इसकी क्या कर्म कुंडली रही है। इससे पहले आप लोगों के मन में ये भी सवाल आ रहा होगा कि आखिर अभी ये चर्चा में क्यों बना हुआ है। तो आप सभी को बता दूं कि अभी हाल ही में हमारे केंद्रीय गृह सचिव ने सुप्रीम कोर्ट में कहा है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने आपको बता दूं कि इसने उम्र कैद की सजा सुनाई गई है, लेकिन क्या है कि gangster abu salem को अधिकतम पैंतीस पच्चीस साल की सजा का पूरा वादा पूरा किया जाएगा। यह वादा उस समय के तत्कालीन डिप्टी पीएम यानी कि आप देखिए उप मुख्य प्रधानमंत्री लाल कृष्ण आडवाणी ने सलेम के पुर्तगाल से प्रत्यर्पण के वक्त वहां की सरकार से किया था। सलेम 12 मार्च उन्नीस सौ तिरानवे के मुंबई श्रृंखलाबद्ध बम धमाकों व हत्या की कई अन्य वारदातों का आरोपी भी है। कहने का सीधा सा मतलब यह है कि ये दो हज़ार दो की बात है। भारत सरकार ने पुर्तगाली सरकार से एक वादा किया था कि इसे ना तो फांसी की सजा दी जाएगी और ना ही इसे 25 साल से अधिक कैद में रखा जाएगा। लेकिन आप सभी जानते हैं कि अगर आजीवन कारावास की बात होती है, उम्र कैद की बात होती है, तो पूरी जिंदगी आपको जेल में रहना पड़ेगा, समझ रहे हैं आप लोग। तो इसी को लेकर आप देखिए कि हमारी सरकार ने जो अपना वादा किया हुआ था उसे निभाने के लिए प्रतिबद्ध है। लेकिन आपको बता दूं कि आप देखिए कि 25 साल की अगर सजा होगी तो ये 2005 से जोड़ा जाएगा, तो 30 साल में जब 2030 आएगा तो उस समय हमारी सरकार, केंद्र सरकार इस पर विचार करेगी। ठीक है, चलिए अब हम लोग इसके बारे में कर्म कुंडली देख लेते हैं इसकी आखिर क्या कर्म कुंडली रही है। तो उत्तर प्रदेश आप लोग देख रहे होंगे स्क्रीन पर, आपको उत्तर प्रदेश दिख रहा होगा, लखनऊ इसकी राजधानी है। और तो इसका जन्म होता है आजमगढ़ में, उत्तर प्रदेश के आजमगढ़ के सराय मीर इलाके में इसका जन्म होता है अबु सालेम का। और आपको बता दूं कि इसका पूरा नाम है अबु सालेम अब्दुल क़यूम अंसारी इसका नाम है। और ये उन्नीस सौ छियासठ के आसपास की बात है, उस समय इसका जन्म होता है।
उसके बाद आप देखिए कि इसका परिवार काफ़ी तंगी थी और देखते हुए बारहवीं पास करने के बाद वो दिल्ली में ड्राइवर, टैक्सी ड्राइवर की नौकरी करने लगा। फिर कहते हैं कि वो मुंबई पहुँच जाता है, वहाँ उसने टैक्सी चलाई कुछ समय के लिए। इसके बाद वो ब्रेड की डिलीवरी करने लगा। उसके बाद इसने कपड़े की दुकान में भी काम आजमाया हाथ एक तरह से। इसके बाद आपको बता दूँ कि ये रियल एस्टेट ब्रोकर के तौर पर काम करने लगा। और कहते हैं कि सन उन्नीस सौ सतासी की बात थी कि Abu Salem underworld don Dawood Ibrahim से किसी तरह से मिलता है और फिर धीरे धीरे क्या करता है कि उसका काफी करीबी हो जाता है, राइट हैंड जिसे आप लोग कह देते हैं। इसके बाद तो उसकी जिंदगी ऐसी पलटी, उसे मुंबई का डॉन कहा जाने लगा उस समय। और दाऊद के सहारे पर आप स्क्रीन के सामने दाऊद की भी पिक्चर देख रहे होंगे। कहते हैं कि दाऊद इब्राहिम के इशारे पर अबुल सलेम ने कई बॉलीवुड सितारों, बड़े कारोबारियों से जबरन वसूली का धंधा शुरू कर दिया। और आपको बता दूँ ये क्या करता था कि स्मगलिंग करता था, वसूली का धंधा शुरू कर दिया इसने जब दाऊद के करीब आता है। वह बॉलीवुड बॉलीवुड की फिल्म प्रोड्यूसर्स को पैसा वसूली के लिए धमकाया करता था। कहते हैं कि बॉलीवुड में उसकी दहशत इतनी इतनी थी कि डर के मारे फिल्म कलाकार उसकी पार्टियों में भी नजर आने लगे थे। तयशुदा वक्त से पहले ही उसके पास वसूली की रकम पहुँच जाती थी। और गुलशन कुमार, सुभाष घई, राजीव राय और राकेश रोशन जैसे फिल्म निर्माताओं को भी उसने धमकी दिलाई दिलवाई थी। और साल उन्नीस सौ संतानवे में गुलशन कुमार की हत्या भी सलेम के गुर्गों नहीं की थी। इसके अलावा उसके उसने राजीव राय और राकेश रोशन की हत्या की कोशिश भी की थी, लेकिन ये प्लान फेल हो जाता है। और आप सभी ये जानते हैं कि उस समय अगर आप लोग उस समय की मूवियाँ अगर पुराने समय की देखें, पुरानी मूवियाँ, तो इस तरह के कई किरदार आप लोगों को मिल जाएँगे जो वसूली का काम करते थे। कई बार आप देखते हैं कि नेताओं के नेताओं का इन पर हाथ रहता था उस समय। आप सोचिए वो नेताओं के संरक्षण में ये काम करते थे, नेताओं को ये पैसे देते थे। और आपको बता दूँ कि आप सोचिए उस समय नेताओं को चुनाव जितवाने का भी काम करते थे। एक नाम आजकल आप लोग सुनते होंगे, राजनीति में अपराधीकरण। तो यहाँ एक पॉइंट बता देता हूँ। पहले क्या होता था कि राजनेताओं के पीछे गुंडे खड़े रहते थे, अपराधी खड़े रहते थे, लेकिन फिर अपराधियों का दिमाग चला कि अगर हम चुनाव नेताजी को जिता सकते हैं तो हम भी तो चुनाव जीत सकते हैं। तो क्या रहा कि अपराधी भी अब चुनाव लड़ने लगे। इसी को आप लोग राजनीति का अपराधीकरण कह देते हैं। फिर आप देखेंगे यूपी से शूटर बुलाकर देता था ये वारदातों को अंजाम। नब्बे के दशक में डी कंपनी के कई तेज शूटरों को या तो छोटा राजन के गिरोह ने या पुलिस ने इनकाउंटर में मार दिया था। और सलीम ने फिर आजमगढ़ से बेरोजगार मुस्लिम नौजवानों को अपना शूटर बनाना शुरू किया। वे मुंबई आकर वारदात को अंजाम देकर अगले दिन आजमगढ़ लौट जाते थे और मुंबई पुलिस उन्हें ट्रैक नहीं कर पाती थी, क्योंकि उनके उनका मुंबई पुलिस के साथ कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड ही नहीं होता था।
और अब तो आप देखिए कि अब अगर कोई भी किसी तरह की वारदात करता है बहुत जल्दी पकड़ जाता है, लेकिन उस समय में आप देखिए हमारे पास इतनी तकनीकी भी नहीं थी, टेक्नोलॉजी भी नहीं थी। एक कहानी के कारण भी आप देखिए, प्यार के कारण, लव स्टोरी के कारण भी ये काफ़ी चर्चा में रहा है। मोनिका, मोनिका बेदी, या इनका नाम एक और नाम है, क्या नाम है, मैनिका बेदी या मोनिका बेदी के कारण भी ये काफ़ी चर्चा में रहे हैं। कहते हैं कि मोनिका बेदी के इश्क के कारण भी ये चर्चा में रहे। साल उन्नीस सौ अंठानवे में अबु सालेम ने दुबई में दुम, मुंबई में अपना बिजनेस शुरू किया, जिसका नाम दिया किंग्स ऑफ कार ट्रेडिंग। इस किंग्स ऑफ कार कंपनी के एक स्टेज शो के दौरान अबु सालेम की दोस्ती बॉलीवुड एक्ट्रेस मोनिका बेदी से हुई और फिर दोनों के रिश्ते खूब सुर्खियां बटोरने लगे। बात इतनी आगे बढ़ गई कि दोनों के बीच निकाह की चर्चा भी होने लगी। हालांकि दोनों ने खुलकर कभी इस बात को स्वीकारा नहीं है। हालांकि मोनिका ने कई इंटरव्यू में माना कि वो अलो अबु सालेम से प्यार करती थी। फिर दोनों के रिश्ते इतने खराब हो गए कि अबु सालेम ने मोनिका बेदी को लीगल नोटिस भी भेजा था। इस नोटिस में सलेम ने मैं मोनिका से कहा था कि या तो मुझे अपना पति कहो या मुझे तलाक दे दो। तो इस तरह की चर्चा भी रही है। मुंबई बम धमाकों की बात करें तो मुंबई और कई दूसरे शहरों में अबु सालेम के खिलाफ हत्या, किडनैपिंग, फर्जी पासपोर्ट, फिरौती मांग, मांगने के साठ से ज़्यादा मुकदमे दर्ज हैं। फर्जी पासपोर्ट केस में सलेम को अदालत ने में दोषी ठहराया जा चुका है। वहीं मुंबई बम धमाके के मामले में अलो अबु सालेम पर आरोप है कि उसने दाऊद इब्राहिम के साथ मिलकर अपने सहयोगियों को हथियार और गोला बारूद मुहैया कराया था। और आप देखिए फर्जी दस्तावेजों पासपोर्ट रखने के जुर्म में अबु सालेम साल दो हज़ार दो में पुर्तगाल में गिरफ्तार किया गया था। उसने पहले वो फरार चल रहा था। लंबी कानूनी लड़ाई के बाद ग्यारह नवंबर दो हज़ार पाँच को सलेम को मोनिका बेदी के साथ पुर्तगाल से भारत लाया गया था और उससे देश के कई एजेंसियों ने अलग-अलग केसों में पूछताछ भी की हुई थी। तो ये भी रहा है। और आप देखिए कि जेल में भी अभी बंद है, तो जेल में भी इस पर कई आतंक, कई हमले होते रहते हैं। तो इस तरह से भी रहा है। और दो हज़ार दो में जो आप देखिए पुर्तगाल और भारत सरकार के बीच एक समझौता हुआ था, वो भी याद रखिएगा। ये आप देखेंगे मुंबई, मुंबई की टाडा कोर्ट ने उसे दो हज़ार सत्रह में उम्र कैद की सजा भी सुनाई थी। क्या सुनाई थी? सजा भी सुनाई थी। और आप देखेंगे कि उन्नीस सौ तिरानवे में जो बम धमाके हुए थे ना, इसमें दो सौ संतानवे संतावन लोग मारे गए थे। कितने? दो सौ संतावन, सात सौ तेरह लोग घायल हुए थे और करोड़ों रुपयों की संपत्ति इन तबाह धमाकों में तबाह हो गई थी।
और 2020 में इसने क्या किया था कि पुर्तगाल की एक कोर्ट ने सलेम की वह अर्जी खारिज कर दी थी जिसमें उसने प्रत्यारोपण प्रत्यार्पण शर्तों का पालन नहीं भारत भारत के खिलाफ दायर की थी उसने। लेकिन अब आप देखिए 2030 एक लंबा समय होता है, तब तक क्या क्या से क्या हो जाएगा ये तो आप भी जानते हैं और सब कुछ जानते हैं। उसके बाद इतना वो ख़त्म लगभग हो जाएगा, एक लंबी समझ सकते हैं कि एंड he चल रहा होगा उसका। तो यही कहानी है इसकी कि किस तरह से आजमगढ़ में जन्म होता है, उसके बाद आप देखिए बारहवीं तक पढ़ता है, फिर आप देखिए दिल्ली टैक्सी दिल्ली चला जाता है, टैक्सी चलाने लगता है, फिर मुंबई जाके टैक्सी चलाने लगता है, फिर ब्रेड की डिलीवरी और कपड़े की दुकान भी चलाता है कुछ समय के लिए। फिर आप देखेंगे रियल एस्टेट एस्टेट ब्रोकर बन जाता है। उसके बाद आप देखिए दाऊद इब्राहिम से करीब आता है, उसके उसका राइट हैंड बन जाता है, काफ़ी करीब पहुँच जाता है। उसके बाद स्मगलिंग स्मगलिंग और वसूली का धंधा शुरू कर देता है और अंत में आप देखेंगे आतंकी हमले, आतंकी घटनाओं को अंजाम देने लगता है। और इनका अंजाम यही होता है, इस तरह के जो भी लोग रहते हैं जेल ही रहती है या फांसी रहती है। अगर हमारी भारत सरकार ने आप देखिए अगर पुर्तगाल सरकार से वादा न किया होता तो फांसी अभी तक दे, दे दी जा चुकी होती। ये आप देखिए उम्र कैद की सज़ा काटने काट ही रहे हैं, लेकिन आप देखिए 2030 तक भारत सरकार ने जो वादा किया हुआ है उसे मानना पड़ेगा, वरना इनकी ज़िंदगी पूरी जेल में ही रहती। खैर मुझे लगा कि बता देना चाहिए, अभी काफ़ी चर्चा में बना हुआ था ये।